इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत हैं और आपको कोई side effect होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी Pentekind DSR capsule एक डॉक्टर के परचे की दवा है जिसे gastroesophagal reflux disease, acid reflux और practicals disease का इलाज करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है यह acidity के लक्षणों जैसे कि अपच, छाती में जलन, पेट में दर्द और जलन से राहत दे कर काम करती है Pentekind DSR capsule भी पेट में acid को बैसर करता है और पेट की परेशानी को कम करने के लिए gas बाहर निकलने में मदद करता है इसे डॉक्टर द्वारा बताए गए डोज और समय तक खाने के बिना लिया जाता है डोज आपकी condition और दवा के प्रती आपके response पर निर्भर करेगी डॉक्टर द्वारा निर्धारित अवधी तक इस दवा का सेवन जारी रखें अगर आप इलाज को जल्दी रोकते हैं तो आपके लक्षन वापस आ सकते हैं और आपकी स्थिती और भी खराब हो सकती है अपनी हिल्थ के टीम को अन्य सभी दवाओं के बारे में बताएं जो आप ले रही हैं क्योंकि वो दवाएं इस दवा को प्रभावित या इससे प्रभावित हो सकती हैं सबसे सामान्य साइड इफेक्ट डायरिया, दस्त, पेट में दर्ध, पेट फूलना, गैस बनना, मूह में सूखापन और सिर दर्ध हैं इन में से अधिकांश अस्थाई होते हैं और आमतोर पर समय के साथ सही हो जाते हैं अगर आप इन में से किसी भी साइड इफेक्ट को लेकर चिंतित हैं तो अपने डॉक्टर से बात करें इस दवा से आपको चक्कर या नींद आ सकती है इसलिए जब तक आप यह नजान ले कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती है तब तक ड्राइव या ऐसा कोई काम न करें जिसमें मानसिक फोकस की आवशक्ता होती है यह दवा लेने के दौरान शराब पीने से बचें क्यूंकि इससे आपको अधिक नींद आ सकती है लाइफस्टाइल में परिवर्तन जैसे ठंड़ दूद लेना और गरम चाय, कॉफी, मसालेदार भोजन या चोकलिट से बहतर परिनाम पाने में मदद मिल सकती है अगर आप किड्नी या लिवर की बीमारी से पीडित हैं तो इस दवा का सेवन शुरू करने से पहले डौक्टर को सूचित करना महत्व पूर्ण है अगर आप गर्भवती हैं, गर्भधारन की योजना बना रही हैं या स्तनपान करवा रही हैं तो भी आपको अपने डौक्टर को बताना चाहिए विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद